हाँ, मूर्खता ना करो, ज्यादा वीआईपी ना बनो। पूछो भैया,
सर हम कई साल से परेशानी में हैं, मिसेज का जॉइंट पेन आज दस पंद्रह साल से।
नजदीक आ जाओ पहले। कहाँ से आए हो?
सर रीवा से आए सब।
रीवा से। पहली बार आए भैया?
जी गुरु जी।
नियम को पालन कर ले हो?
जी गुरु जी।
अच्छा, अब बताओ और क्या बात है?
साहब एक पोता है, उसको साहब आज छः सात साल से उल्टियाँ होती साहब, बीच में एक साल के लिए बंद हो गई थी।
क्या नाम है उसका? क्या नाम है उसका?
आदित्य जायसवाल।
हमारे परिचय में टोटल तीन प्रश्न आए। आपके पूरे घर में तबीयत से हैरानी है, हाँ या ना?
जी गुरु जी।
है। पत्नी को गठिया बात है, गठियाबात की शिकायत है।
जी गुरु जी। जी गुरु
पत्नी को गठियाबात की शिकायत, गांठों में सूजन आती है, पोता को आराम लगेगा, दर्शन करवा दें। घर पे प्रेत विद्या नहीं है, पितर घूम रहे हैं, पितृदोष के कारण परेशान है, लाभ होगा, आशीर्वाद है।
जी गुरु
बोलिए सन्यासी बाबा गुरुदेव भगवान की।
जी गुरु जी एक और तकलीफ मेरा सर, मेरे हर्निया का प्रॉब्लम है सर, ऑपरेशन नहीं हो पा रहा, बीपी की वजह से डॉक्टर मना कर रहे हैं।
ऑपरेशन ही करवाना पड़ेगा, आगे हो जाएगा।
जी गुरु जी।
आगे हमने लिखा है, ये घर में आपके समस्या दो हज़ार आठ से बनी है, बारह साल हो गए, तेरह।
सर जी गुरु जी।
अत्यधिक परेशानी को, पत्नी की पीड़ा छह वर्ष से है, उठने बैठने में दिक्कत है, पूरी गांठों में सूजन आ जाती है, जाकर के भभूति लगा दइयो, तीन बार झाड़ा लगाऊने, ग्यारह दिन की अखंड ज्योति घर पे जलाऊने, bageshwar dham के बालाजी के नाम को झंडा गाड़ने, bageshwar बालाजी कृपा करें, लाभ हुई है, हंड्रेड परसेंट कोनो संदेह नहीं है, आशीर्वाद।
बोलिए बालाजी सरकार की।
अखंड ज्योति गुरु जी।
अखंड जो सब बता दे हैं, बे होते जाओ, वे खड़े हैं जी, और भी जानन लगे तन तन, ये भी सिद्ध ही हैं। हाँ, काजर के संगे रात रात आदमी करिया नहीं पड़ जाता, हाँ या ना? हाँ, तुम नजदीक आ जाओ, माइक ले रहा भाई साहब। हाँ, एक पर्चा लीजिए पहले तो, तीन में से कोई एक, जो भी आपको लेना हो लाओ, पूछो अब। <clears throat> कोई बात नहीं। कहाँ से हैं पहले तो ये बता, आप, आप माइक लीजिए।
झांसी से माँ जी।
अच्छा, नजदीक से ही, झांसी से।
झांसी से हैं।
अब, अब इन्हें माइक देने नहीं। हाँ भाई साहब बोलो।
गुरुजी बच्चे के लिए परेशान है काफ़ी बार, बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा क्या करें काफ़ी बार।
अच्छा, और कोई बात? हमने लिखा घर में विघ्न रहता है, स्वप्न आते हैं, प्रेत बाधा है, संतान कृपा हो जाएगी, आशीर्वाद है।
बोलिए हनुमान जी महाराज की।
माइक लीजिए पहले तो, आप तो पढ़े लिखे हैं, मूर्ख जैसे वो तो नहीं पढ़े थे, क्या पर्चा यही बोल रहा?
नहीं नहीं, माइक से, माइक से यही विषय लेकर आए।
हाँ महाराज जी यही लिखा है आपने। जी जी यही विषय है बिल्कुल।
बालाजी कृपा करेंगे, संतान मनोरथ पूर्ण होगा, धाम पे पहुंच जाना। डॉक्टर ने ट्यूब में दिक्कत बताई है और वह शुक्राणु की दिक्कत भी बनी हुई है, जिसकी धाम की औषधि से लाभ हो जाएगा।
नहीं गुरुजी, नहीं गुरुजी, ऐसा कुछ नहीं बताया।
आशीर्वाद।
हम तो सब्जी सभी जगह होके आए, हमें कोई परेशानी नहीं बताई।
हाँ,
उन्होंने ये नहीं बताई, कोई परेशानी नहीं बताई।
अच्छा, डॉक्टर ने नहीं बताई। अच्छा अच्छा अच्छा, सब नॉर्मल <clears throat> वो भी हम देख के अभी बता दें।
हमारी हर जांच हो चुकी है, सभी नॉर्मल है। और बच्चा आता है लेकिन खराब हो जाता है। दस बार हो चुका है, हमें समझ में नहीं आ रहा हम क्या करें।
एक मिनट में, एक मिनट, एक मिनट में हम वो भी देख के बता दें। हनुमान जी महाराज, बाकी पर्चा तो ये सही आया। श्री बागेश्वर बालाजी महाराज की
जय।
डॉक्टरी भाषा अनुसार ट्यूब में गर्भाशय वही छोटा है, जिस कारण से गर्भपात होता है। हमारे अनुसार तो यह है।
तो हमें रास्ता दिखाइए, हम क्या करें। हम तो
उसके लिए पहले तो आप हो सके तो एक बार बाहर जांच करवाइए।
हमने सारी जांचें करवा ली, अब कोई जांच ही नहीं बची।
हाँ, एक बार और आप बाहर जांच करवाइए, हो सकता हम गलत हों।
कहाँ जाएं हमें, कहाँ जाएं? हमें हॉस्पिटल का नाम बताइए, डॉक्टर का नाम बताइए।
<clears throat> हॉस्पिटल का नाम हम बता देते हैं, कौन से हॉस्पिटल में करवाएं, और एक बार आप जांच करवाएं। और हमें बिल्कुल विश्वास है कि ट्यूब में गर्भाशय छोटा होने के कारण गर्भपात हो रहा है, ये हमारी जांच कह रही है। हो सकता हम गलत हों, पर अगली जांच में ज्वाइन कर है जो आशीर्वाद,
बोले bageshwar dham sarkar की जय।
तो हमें,
जो हमें पक्को विश्वास है।
क्योंकि हम सब कुछ ट्राई कर चुके,
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आपको जाना है हनुमान जी महाराज की, बागेश्वर बालाजी महाराज की, सन्यासी बाबा की, गौ माता की।
जय। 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 जय।
आप लखनऊ के किसी भी हॉस्पिटल में आप जांच करवाएं। एक हॉस्पिटल का नाम हम कुछ देर में आपको बता देते हैं, जैसे ही आदेश आता है। और गर्भाशय छोटा है, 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 तीनों जांचें जो हमने की उस अनुसार हमारी प्रत्येक पद्धति में गर्भाशय छोटा आ रहा, पर डॉक्टर की पद्धति में क्यों नहीं आ रहा ये हनुमान जी जाने, पर इस बार जांच में ऐसा आएगा।
बोले बालाजी सरकार की जय।
और भूत बाधा का कोई कारण नहीं, न मसान गर्भपात कर रहा, न भूत विद्या गर्भपात कर रही, न मसान शक्ति वह प्रेत को खा रहा, न कोई तंत्र उस गर्भ को खा रहा। शारीरिक कमी के कारण यह दिक्कत बनी हुई है, जो धाम की कृपा से दूर होगी। लेकिन पहले जांच करवाएं, पहले निर्णय हो, इसके बाद संतति का आशीर्वाद।
हमें संतान प्राप्त हो जाएगी ना,
पहले निर्णय हो,
तो निर्णय के लिए आपको
पहले ने हमने बताया ना, पहले लखनऊ जाओ, जांच लेके आओ, हमें धाम ही पे रहने कौनी जाने, हो सकत हम गलत हों, लेकिन गलत हमने काय कही को पहले निर्णय हो। तो एक बार आप जांच करवाइए। और गर्भाशय छोटा है, इसी कारण से गर्भपात होती है, लेकिन हंड्रेड परसेंट यही कारण है। और हो सकता है हम गलत हों, पर संतति योग बनेगा, इसके बाद ये आशीर्वाद।
बोले बालाजी सरकार की जय।
खुश रहो। पर्चा एकदम सही।